let's do question number 11th of exercise 4a that is quadratic equation question number 11th is solve each of the following quadratic equations हमें quadratic equation solve करने है 11th question दे रहक है x square plus 12x plus 35 equals to 0 तो चलिए question लिखते हैं सबसे पहले x square plus 12x plus 35 is equals to 0 अब हमने 35 को x square से multiply किया तो यह आ गया 35x square अब इसके ऐसी दो factors plus minus करके हम 12x लाएं तो क्या कर सकते हैं 75 is 35 होता है तो हमने 7x और 5x रखा अब जब हमें आपस में plus करना होता है तो दोनों के same sign रहते हैं यह चीज़ ध्यान रखिएगा अब same sign किस पर depend करते हैं इसकी mid value पर देखिए यह plus के है तो इसका मतलब दोनों के sign plus रहेगा हमेशा इसके please इस exercise के सारे questions देखिएगा तब ही आपको हर एक point पर पता चलेगा कि factorization middle term splitting के तुरू कैसे किया जाता है तो इसका मतलब दोनों का sign plus ही रहेगा तो हम as it is लिख सकते हैं इसको तो x square plus 7x plus 5x plus 35 equals to 0 तो हमने first two terms लहीं x common निकाला तो यह कितना हो गया है x plus 7 दोनों में इसे x common निकाल लिया तो यह 1x बच गया है यह सिर्फ 7 बच गया है इसी तरीके से इन दोनों में 5 common है तो plus का 5 common निकाल लिया तो यह कितना बच गया है x plus 7 equals to 0 तो x plus 7 दोनों में common निकाला तो क्या बच गया है x plus 5 equals to 0 अब हम x की values निकाल लेंगे एक बार x plus 7 को 0 के equal रखा तो x की value आगए minus 7 दूसरी तरफ हमने x plus 5 को 0 के equal रखा फिर से x की value आगए minus 5 तो यह दो values आगए x के roots आगए है this is the answer let's do question number 12, question number 12 says x square equals to 18x minus 77 तो इसको solve करते हैं तो यह आगए हमारा हम question लिख लेते हैं 12th question 12th question दे रखा है हमारा x square equals to 18x minus 77 7 तो हम यह दो values एक side लेते हैं x square की side तो 18x minus का हो गया 7x plus 77 plus का हो गया right equals to 0 अब हमने क्या किया 77 को x square से multiply किया तो यह कितना है 77 x square अब इसके ऐसे दो factors बनाए कि plus या minus करके 18x आए तो हमें पता है 11 7s are 77 होता है अब अगर हम इन दोनों को plus करें तो हमारा 18x बैट रहा है लेकिन एक चीज़ ध्यान देने वाली है कि answer minus में आ रहा है तो यहाँ पर अगर minus में आ रहा है तो यह दोनों भी minus के होने चाहिए अगर मैं इन दोनों को minus कर दूँ क्यों दोनों होने चाहिए क्योंकि हमें add किया है add के case में दोनों figures same sign के होएंगी तभी add होगा अब देखिए यह तो minus के हैं क्या यह plus का 77 बना रहे है तो देखिए minus minus plus हो जाता है yes 1177 तो दोनों मिला के plus का 77x square बना रहे है तो हम इसको क्या लिख सकते हैं x square minus 11x minus 7x plus 77 equals to 0 अब x common आ गया तो यह किता बज़ गया x minus 11 इसमें से minus का 7 common आ गया तो यह बज़ गया x minus 11 equals to 0 अब दोनों brackets same आने की वज़े से x minus 11 common दिख रहा है तो क्या बज़ गया x minus 7 equals to 0 यह देखिए फिर से बता रहे हैं यह लिखा इसके बाद इन दोनों में से x common निकाला यह बज़ गया इसमें से x minus 11 बज़ गया इन दोनों में से 7 common निकाला तो यहां x बज़ गया यह 11 बज़ गया और जब minus common लेते हैं तो अंदर के sign change हो जाते x की value minus की थी तो plus का हो गया plus की value minus की हो गयी अब इन दोनों में से x minus 11 थे दोनों में से common ले लिया x minus 11 तो यहां x बज़ गया और यहां सिर्फ minus 7 बज़ गया तो वो एक bracket में लिख दिया अब हम x की value एक बार minus 11 x minus 11 को 0 रखेंगे तो x आ जाएगा हमारा 11 और एक बार हम x minus 7 को 0 की equal रखेंगे तो x क्या बार आ जाएगा 7 is the answer let's do question number 13 question number 13 में कह रहा है 6x square plus 11x plus 3 equals to 0 तो इसकी value लिख रहेते हैं question लिख रहेते हैं यहाया question number 13 थै हमारा 6x square plus 11x plus 3 equals to 0 तो अब हम क्या करेंगे 6 और 3 को multiply करेंगे तो यहां गया 6 3 is the 18 x square अब इसके ऐसे दो factors की plus minus करके 11 x आ है तो 6 और 3 ले 6 3 is the 18 तो 6 plus 3 किया यह 9 आया minus करेंगे तो 3 आएगा तो दूसरा factor क्या हो सकते है 9 2 is the 18 9 plus 2 किया तो 11 आ गया यही आ रहा है 11x देखिए यहां पर तो हम इसका मतलब 9 और 2 factor ले सकते हैं तो हमने एक लिए 9x एक लिए 2x अब इसकी middle term के देखते हैं plus महीं आ रही है तो दोनों के sign plus महीं रहेंगे और यहां पर भी plus ही है तो हमने सीधा लिख लिए 6x square plus 9x plus 2x plus 3 equals to 0 अब इन दोनों में से 3x common आ गया किन दोनों में से इसमें से और इसमें से 3x common आ गया तो एक तो x बज़ गया और एक 2 बज़ गया तो हमने लिखा 2x plus 3 plus 1 common 2x plus 3 equals to 0 देखिए यहां से 3x इन दोनों में से common लिख रहा है यहां पर x एक निकल गया यहां 3 3s are 9 होता है तो एक 3 निकल गया तो 3 बज़ गया इसी तरीके से इन दोनों में कुछ भी common नहीं है तो 1 common हुआ तो 1 हमने भार निकाल लिया आप देखिए यह दोनों brackets common है तो यह common निकाल लेंगे तो क्या बज़ जाएगा दूसरे bracket 3x plus 1 बज़ जाएगा तो हमने निकाला 2x plus 3 common निकाला तो यह आगया 3x plus 1 equals to 0 तो अब हमने x की values निकाल देंगे 2x plus 3 को 0 की equal लिया तो 2x किसके equal आगया minus 3 के और x किसके equal आगया minus 3 upon 2 के इसी तरीके से 3x plus 1 हमने 0 के equal रखा तो 3x किसके equal आगया minus 1 के और x किसके equal आगया minus 1 upon 3 के is the answer